अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त से chicken burger patty की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं, जो खाने में बहुत ही Delicious लगते हैं और Ramadan के लिए आप इसे बनाकर फ्रीज़ भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ 500 ग्राम कीमा लिया है, चिकन कीमा। कुछ इस तरीके से देखिए, हमने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है बोनलेस चिकन को, और इस तरीके से कीमा बना लिया है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जिसमें हमने ऐड किया है 1 tablespoon ginger garlic paste. साथ ही हम ऐड करेंगे हाफ़ चिकन क्यूब। आप चाहे तो हाफ़ चिकन स्टॉक भी ऐड कर सकते हैं। हमने यहाँ 1 टीस्पून पेपरिका पाउडर ऐड किया है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट। सॉल्ट अब आपके अकॉर्डिंग ले। हमने यहाँ हाफ़ टी स्पून से ज़्यादा सॉल्ट लिया है। साथ ही 1 टीस्पून हम इसमें ऐड करेंगे वाइट पेपर पाउडर। आप चाहे तो ब्लैक पेपर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और हमने यहाँ हाफ़ के जी के लिए 1/3 कप ब्रेड क्रम्स लिए हैं। आप चाहे तो ज़्यादा ले सकते हैं। अगर आपकी क्वांटिटी 1 किलो के लिए है तो आप 1/3 के 2 कप्स ले लें। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। हमें इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो उस ड्राई स्पाइसेस है वो चिकन के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। बेसिकली हमें इसे 1 मिनट के लिए अच्छे से गूंद लेना है। देखिए हमारा मिक्सचर रेडी है, अच्छे से मसालों के साथ मिक्स हो गया है। अब हम एक पोर्शन लेंगे। हमने तकरीबन एक रोटी जितना पोर्शन लिया है और इस तरीके से हम इसे राउंड करते जाएंगे और हथेली की मदद से इस तरीके से इसे फ्लैट करेंगे। आप चाहे तो फिंगर से भी कर सकते हैं। इस तरीके से हम सारे पैटीज़ बना लेंगे। हाथों को थोड़ा ऑयल लगाएंगे, फिर एक पोर्शन ले लेंगे और इस तरीके से इसे राउंड करते जाएंगे, फिर हाथों से फ्लैट करेंगे और हमारी burger patty बनके रेडी है। बहुत ही सिंपल तरीके से हमने इसे आपके साथ शेयर किया है। मेक श्योर आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए हमने सारे burger patty बना लिए हैं। अब हम इसकी कवरिंग करेंगे। हमने एक को अच्छे से फेंट लिया था फ्लैट प्लेट में। अब हम हमारी पैटी अच्छे से इसमें डिप करेंगे। साथ ही हम इसे ब्रेड क्रम्ब से कोट करेंगे। इस तरीके से हम सारे पैटीज़ को एग और ब्रेड क्रम्ब से कोट कर लेंगे। तो इसी तरीके से हमें सारे burger patty बना लेने हैं। तो हमारी burger patty बन के रेडी है। अब हम इन्हें क्लिंग रैप की मदद से कवर करेंगे और ओवरनाइट इसे फ्रीज़र में रखेंगे। नेक्स्ट डे हम वो सारे burger patty को निकाल लेंगे और एक जिपलॉक बैग में ट्रांसफ़र करेंगे। अब हम आपको असेंबलिंग करके बता देते हैं। तो देखिए हमने burger patty को अच्छे से फ्राई कर लेना है। एक एक मिनट से दोनों साइड से हमें इसे फ्राई कर लेना है। पहले हमें ऑयल को अच्छे से हीट कर लेना है, फिर हमें इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे 3 से 4 मिनट के लिए हम इसे फ्राई करेंगे। देखिए कितना खूबसूरत सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। हमारे होममेड burger patty बन के रेडी है, बिल्कुल मज़ेदार से मार्केट जैसा ही टेस्ट आता है इसमें। मेक श्योर आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और Ramadan के लिए आप इसे बना के फ्रीज़ कर दें।
तो चलिए मिलकर बर्गर असेंबल करते हैं। तो हमने यहाँ बर्गर बंस को दोनों तरफ से मेयोनीज़ और केचप लगा लिया है। साथ ही हम इस पर थोड़ा सा कैबेज रखेंगे, आप चाहे तो लेट्यूस यूज़ कर सकते हैं। और हमारी होममेड बर्गर टिक्की रखेंगे इस पर। साथ ही कुछ प्याज के लच्छे रखेंगे, एक टमाटो का स्लाइस रखेंगे। ऊपर से हम थोड़ा सा ऐड करेंगे मस्टर्ड पेस्ट जो ऑप्शनल है। अब हम इस पर एक स्लाइस चीज़ ऐड करेंगे और देखिए ज़बरदस्त सा हमारा बर्गर बन के रेडी है। बिल्कुल आसान स्टेप्स के साथ हमने आपके साथ रेसिपी शेयर की है। बहुत ही मज़े की टिक्कियाँ बन के रेडी होती है। इस रमज़ान आप इसे ज़रूर ट्राई करें, बनाएं और इसे फ्रीज़ करें और आपको जब बर्गर बनाने हैं तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। मेक श्योर आप इसे ज़रूर ट्राई करें और हमें इसका फ़ीडबैक ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस के लिए हमें फॉलो करें और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.